नमस्कार दोस्तो आव सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए सिंगल कलर में ये खुब्सूरत सा बबल डिजाइन लाए हूँ देखिए ये कितना खुब्सूरत है आपके स्वेटर की खुब्सूरती को ये बढ़ा देगा इसे बनाने के लिए इसे बनाने से पहले आपसे अंजोध है कि यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर ले यहाँ पे आपको प्रदिन एक नया डिजाइन देखने को मिलेगा और धे सारे डिजाइन देखने के लिए आप मेरे पुराने वीडियो देख सकते हैं और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले प्रतेक वीडियो का नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए फ्रेंट्स हम डिजाइन बनाते हैं इसे बनाने के लिए चार के मल्तिफल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा दोनो साइड्स के लिए तो मैंने 34 फंदे डाले हुए हैं और पहले फंदे को हम सीधा बुनेंगे या फिर स्लिप कर लेंगे फिर नेक्स्ट फन्दे में हम उल्टा बुनेंगे फिर इसी फन्दे में सीधा फिर इसी फन्दे में उल्टा तो हमने एक फंदे से तीन फंदे बना लिए अब उनको दूसरी तरफ करेंगे और अगले तीन फंदे हम लेंगे देखिए हमने तीन फंदे ले ले लिए और बैक साइड से पीछे की तरफ से हम तीनों फंदों को एक साथ लेते हुए सीधा बुनते हुए तीन का एक करेंगे तो पहले फंदे में हमने एक से तीन किया और दूसरे फंदे में हमने तीन से एक किया तो इन ही दोनों फंदों को हमें पूरे लाइन में दोराना है उनको अपनी ओर करना है अगले फंदे में एक बार उल्टा फिर इसी फंदे में एक बार सीधा फिर इसी फंदे में एक बार उल्टा यानि एक से तीन करना है फिर उन दूसरी तरफ करेंगे अगले तीन फंदों को एक साथ लेंगे और पीछे की तरफ से तीनों को एक साथ लेते हुए सीधा बना फंदा बना लेंगे यानि हमने तीन से एक फंदा बना लिया तो इनहीं दोनों फंदों को दुराते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे तो देखिए फ्रैंड्स मैंने पूरी लाइन complete कर लिए है last फंदा बचा है यह edge stitch है इसे हम सीधा बुल लेंगे design का दूसरा line और wrong side तो पहला फंदा slip कर लेंगे उन को दूसरी ओर करेंगे और प्रतेक फंदे को हम सीधा बुल लेंगे सभी फंदों को हम सीधा बुल लेंगे तो सभी फंदों को मैंने सीधा बुल लिया last फंदा बचा है तो उन अपनी ओर करेंगे और इसे हम उल्टा बुल लेंगे अब यह design का तीसरा line है और सामने से तो पहला फंदा हम slip कर लेंगे अब देखिए पहली line में हमने 1 से 3 किया था तो इन 3 फंदों को 1 साथ लेंगे और back loop से 3 का एक कर लेंगे पहली line में हमने 1 से 3 किया था और तीसरी line में हम वापस इन से 3 से 1 कर लेंगे और यहां देखिए 3 से 1 किया था तो उनको अपनी ओर करेंगे और इस फंदे में हम 1 से 3 करेंगे एक दो तीन तो इन ही चारो फंदों को पहला फंदा है जिस टीच है इन ही चारो फंदों को हमें पूरी line में दोराना है तो इन 3 फंदों को एक साथ लेंगे और back loop से इसे 3 फंदों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे उनको अपनी ओर करेंगे अगले फंदे में पहले उल्टा फिर सीधा और फिर इसी फंदे में उल्टा अगले तीन फंदों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से इन्हें सीधा बुनते हुए तीन का एक कर लेंगे अब उन अपनी और करेंगे नेक्स्ट फंदे में पहले उल्टा फिर इसी फंदे में सीधा और फिर इसी फंदे में उल्टा अब उनको दूसरी और करेंगे लास्ट फंदा एस टीच है इसे हम सीधा बुन लेंगे और रौंग साइट से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे शेस फंदो को सीधा बुन लेंगे और लास्ट फंदे को हम उल्टा बुनेंगे तो पूरी लाइन कंप्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंस डिजाइन बनके तियार है सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा तो फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो ग्रिपयाई से लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने श्तेदारों में शेयर करें बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नाटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाल थैंक यू